कि नमस्कार दोस्तों मेरा नाम इशार्दा स्वावत है आपका मोर टेस्टी फूट पर आज हम गुड के तोशे बनाएंगे जिने बनाना बहुत ही आसान है उसे खाने में भी बहुत ही स्वादिश्ट लगते हैं तो बनाना शुरू करते हैं गुड के तोशे कपू मैदा है इसे डालेंगे और यह एक चॉथाई कप देसी घीलिया है इसे भी डालेंगे इसकी जगह हम रिफाइन रोयल भी डाल सकते हैं लेकिन गही के बनेतों से वहोती क्रिस्पी बनकर तेयार होते हैं यह दो चुटकी देखिंग पाउदर है इसे भी डालेंगे इससे नमारे दो से उदोतु से सोफ्त बनेंगे अब हाम यह हैं पहले मिक्स करेंगे महा परफेक्ट है इसमें हम यह यहत्का भुण उबानि है इससे हैं इसका टो गाकर मैदा करेंगे नाहीं ज्या दे नाहीं ज्याद हाड तो-मिडम तेका डू लग चुका है, आभ इसे हम एक बॉल में रख देंगे और 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे डू को रेस्ट करते हुए दस मिनट हो चुके है आभ इसे हम ठोड़ा सा और सॉफ्ट कर लेंगे, एक लोगी तोड़ेंगे इससे एक साइड रखेंगे और इसे बे लेंगे हम इसे रोटी के बरावर बेल कर तयार करेंगे देखिए इसकी थिकनेस इस तरह की रहने चाहिए इससे फतला हम इसे नहीं बेलेंगे अब हम अपने तोसे कट कर लेते हैं आदा इंच लंबाई में कट लगा लेंगे कहीं कहीं इने सक्कर पारें कहीं सक्कर पाली और कहीं कहीं गुर्गे तोशे के नाम से भी जाना जाता है एक कट यहाँ लगाएंगे जिससे हमारे तोसे में अच्छी स्वेप आ जाए और इसे उठाकर अपने मैदा के डोल में रख लेंगे यह फिर से तोसे बनाने के काम में ले लेंगे इसे अब इस तरह एक तोसा उठाकर हाथ से सेफ देतेंगे जैसी हमें मार्कितने मिलती है इसी तरह मैंने सभी तोसे बनाकर तयार कर लिये हैं और यहां घी गरम होने के लिए रख दिया है तोसे हम रिफाइंड में भी बना सकते हैं गैस की फ्लेम मीडियम करेंगे और अपना एकक करके तोसे इसमें डालते चले जाएंगे यह हमें मीडियम फ्लेम पर ही सेखने है जैसे यह नीचे से सिखेंगे हम इन्हें पलट देंगे देखिए कितना बड़िया कलर आया है हमारे तोसे पर सेकिंड वैस भी हमारा बनकर तयार है इसे भी हम प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे यहां मैने फिर से कड़ाई रख दिया और उसमें यह एक कप घुष है जिसमें मैने कड़ू कस्यों करेट के लिए है हम गड़ को बारी कोड़ कर भी ले सकते है कहाई में डाल देंगे और नेकमच्प कारीब पानीड दाल देंगे पानी हमें ही कम ही डालना है गुड़ कंद्रू क्स करने से जल्दी मैलेट हो जाता है गुड की चासली बनाते हुए हमें यही धब धान रखना है कि गयास की फ्लेम हम बिल्कुलُ शिरॉ रखेंगे जिससे हमारे घुड का लट चेंज ना हो और हमारी चास्नी बढ़िया से बनकर तयार हो यह इस तरह कि विल्कु चिप चिपी इसमें से कई तार निकल रहे हैं चास्नी में डाग देंगे और गैस की फ्रेम बंद नहीं करेंगे और यह तो से कोट कर लेंगे और इसमें यह यह भी डाल देंगे अगर आप पसंद करते हैं तो जुरूर डालें इसकी बहुत अच्छी खुस्बू आती है जब हम तोसे खाएंगे इन्हें लगाता अब हमारे तोसे अच्छे से चास्नी में कोट हो चुके हैं अब हम गैस की फ्लेम आफ कर देंगे और इन्हें पूरी तोसे बनकर तयार हैं इन्हें एर टाइट जार में बनकर एक महिने तक खाया जा सकता है आप भी अपने घर पर इन्हें जरूर बनाएं और अपना फीड़ बैक क्लिक कर मुझे जरूर बताएं कि आपको यह रेजिपी कैसी लगी और अपने प्यारे टारे कोमेंट लिखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें पास में जो बैल आई कोट का बटन दें उसे तर्स करना ना भूले ताकि आने वाली वीडियो की टोटिफिकेशन आपके पास जबी से जुली फोंच सकें थेंक्स पर रोचिंग माई वीडियो